पानी जिन्दगी का आधार है हमारे शरीर का दो तिहाई हिस्सा है और केल्सियम एबम मेगनिसियम समेट कई जरूरी मिनरल्स का श्रोत है इसका क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों प्रपर होने चाहिए तो आम तोर पे लोगों का मानना होता है कि अगर पानी देखने में सही है और पीने में मीठा है तो क्वालिटी ठीक है और इसलिए आजकल बहुत सारे लोग आरो वाटर और बॉटल वाटर की तरफ सिफ्ट हो गए हैं लेकिन इस से प्राब्लम और बढ़ गई है और इतनी बढ़ गई है कि डबलो एचो को एक वार्णिंग जारी करनी पड़ी है पिछले साल कोलकता में जो भी जितने ब्रांडेड वाटर साते हैं उनका कंपरेजन वहां की नलके के पानी के साथ किया गया था और पाया ये गया कि नलके का पानी ज़्यादा सेहतमन्द है आरो और बाटल वाटर में तीन बड़ी प्राबलम्स होती हैं पहली प्राबलम TDS की दूसरी मिनरल्स की और तीसरी प्राबलम्स प्लास्टिक्स की TDS मतलब टोटल डिजॉल सॉलिड की पानी में क्या-क्या घुला है कितना घुला है अगर पानी का TDS कम हो तो पानी हाइपोटोनिक होता है अगर TDS ज़्यादा हो तो हाइपोटोनिक पीने के पानी को ना तो बहुत ज़्यादा हाइपोटोनिक और सबसे बढ़िया टोनिसिटी मिलती है 350 TDS पे बैसे 200 से 500 की पूरी रेंजी बढ़िया है और 1000 TDS तक का पानी पिया जा सकता है पानी का TDS 100 से कम नहीं होना चाहिए क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा हाइपोतोनिक होता है और इतना हाइपोतोनिक वाटर जो बड़ी का एक बैलेंस होता है जिसको होमियोस्टेसिस कहते हैं उसको गलबड कर देता है और होमियोस्टेसिस गलबड होने से कई बीमारियां हो जाती है कार्डियो बैस्कुलर डिजीजिस से लेके हियर फॉल तक लंबी लिस्ट है और डबलो एचेओ को वार्णिंग इसलिए जारी करनी पड़ी कि आरो और बाटल वाटर पीने वाले 99% लोग सौ से नीचे का TDS का पानी पी रहे हैं और यह सब हो रहा है स्वात के चक्कर में क्योंकि 75-65 के बीच में पानी का स्वात सबसे मीठा होता है और जहां तक मिनरल्स का मामला है तो जब आरो मेंबरेन से पानी फिल्टर होता है तो बहुत सारे मिनरल्स निकल जाते हैं दूसरी तरफी रह जाते हैं उसमें minerals बहुत कम हैं, वो demineral है और ये बीच में एक legal issue भी हो गया था और उसके बाद से यह हुआ कि जो भी branded water बनाने वाले हैं, उन्होंने mineral water लिखने की जगे package water लिखना शुरू कर दिया, लेकिन आम जनता को अभी भी यही लगता है कि bottled water mineral water है, और जहां तक यह जो plastic की ब महिने तो भी plastic उसमें घुलता है, और यह घुलना इसलिए जादा होता है क्योंकि 100 से कम के TDS का पानी बहुत जादा aggressive होता है, हाइपोटोनिक होने की बज़े से कई जीदों को वो घुलता है, और यह dissolved plastic खतरनाक है, cancer समेत कई बीमारियां कर सकता है, अब solutions की बात कर लेते है तो पहली चीज तो यह कि bottle water बिल्कुल बिना बंद करते हैं, और दूसरी चीज आप अपने घर के पानी का TDS चेक करें, अगर TDS 900 से जादा है, तो RO लगा लें, और RO का output का जो TDS उसको 300 पर रखें, 900 से कम TDS पे RO लगाना sensible नहीं है, क्योंकि उससे जो स्वात का फायदा होत है, उसके तुलना में जो dissolved plastic है, उनका नुकसान जादा है, तीसरा काम ये करें, कि पानी को मिट्टी के घड़े में रखें, और घड़े को ऐसी जगह रखें, जहां पे धूप आती हो, और हवा आती हो, घड़ा बहुत कमाल की चीज है, अगर पानी का TDS जादा है, तो घड थोड़े minerals निकाल लेता है, और अगर TDS कम है, तो अपनी तरफ से मिला देता है, और जब उसको हम खुली हवा में धूप में रखते हैं, तो पानी अच्छी तरीके से oxygenate और sanitize हो जाता है, घड़े के पानी का मुकावला कोई नहीं है, अब बात कर लेते हैं quantity की, कितना पान water retain कर लेती है, एक बिल्कुल उल्टी सी चीज है, जब आप पानी कम पीते हैं, तो body water retain करती है, और retain करने से बजन तो बलता ही है, और भी problems होती है, इसके अलावा अगर कम पानी पी रहे हैं, तो kidney stone यानि की पत्री हो सकती है, और constipation भी हो जाता है, तो 10 से 12 glass पानी हमें पी पानी की दिन भर में पांच बार में दो-दो करके 10 glass पानी पी लें, खाना खाने को और पानी पीने को भी mix नहीं करना चाहिए, जब खाना खा रहे हैं, और जब पानी पी रहे हैं, तो पानी पी हैं, और आखरी सलाह ये है, कि अगर मजबूत बनना है, चतुर सुजान बनन तो हमें घाट घाट का पानी पीना चाहिए इसके बॉटल के गूमना ठीक नहीं है झाल झाल